हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सूजी की खस्ता मीठी मठरी, या आप इसको papdi भी कह सकते हैं, जो खाने में काफ़ी टेस्टी होती है, काफ़ी कुरकुरी बनती है। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में वन से टू मंथ तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे वन कप बारीक वाली सूजी, जिसका हम लोग हलवा बनाते हैं। यदि आप मोटी वाली सूजी ले रहे हैं तो उसको मिक्सी में एक बार ग्राइंड कर लें। उसमें डालेंगे हाफ कप गेहूं का आटा, हाफ कप से थोड़ी कम शक्कर या पीसी हुई चीनी डालेंगे। अब इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून सफ़ेद तिल। तिल का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है। और वन टीस्पून क्रश की हुई हरी इलायची। आप वन टीस्पून इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून ऑयल या घी। इसके आटे को हम पानी से नहीं दूध से लगाएंगे। इसके आटे को लगाने के लिए गुनगुना दूध ले लें। अब थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर हम सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। इसके लिए सख्त आटा बिल्कुल ना लगाएं, क्योंकि इस मीठी मठरी को बनाने के लिए हम सूजी का यूज़ कर रहे हैं और सूजी फूलती है। हमने इसमें मैदे का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है, तो ये काफ़ी हेल्दी भी है। इतने आटे को लगाने में करीब वन थर्ड दूध का यूज़ हुआ। अब इसको ढककर तीस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। तीस मिनट के बाद आप देखेंगे आटा पहले से हार्ड हो गया है और हमारे पास वैसा ही आटा है जैसा हमें मठरी बनाने के लिए चाहिए। अब एक बार फिर से इसको अच्छे से गूंथ लेंगे। अब एक बॉल के आकार का लोई लेंगे और उसको बेल लेंगे। इसको हम थोड़ा मोटा ही बेलेंगे। अब आप अपने मनपसंद का कोई भी शेप काट सकते हैं। मैं यहाँ पे गोल शेप में काट रही हूँ। जो भी एक्स्ट्रा आटा उसको हटा देंगे और उसी आटे में मिला देंगे। थिकनेस आप देख सकते हैं, हमें इतनी मोटी ही रखनी है। अब फोक की मदद से दोनों तरफ अच्छे से छेद कर लेंगे। इससे जो मठरी है ना वो काफ़ी करारी बनेगी। बस अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। एक और बार मैं आपको बना के दिखला देती हूँ।
इसी तरीके से हमने सारी mathri बनाकर तैयार कर ली है। अब एक कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख देंगे। mathri तलने के लिए हम तेल को मीडियम गर्म करेंगे। अब एक बार में तेल में जितनी mathri आ पाएगी हम डाल देंगे। इस समय गैस का फ्लेम लो रखें। डालने के बाद हम इसको तुरंत नहीं हिलाएंगे, एक तरफ अच्छे से सिकने देंगे। फिर आप इसको पलट दें। अब इसको लो मीडियम फ्लेम पे उलटते पुलटते गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। बस अब mathri पे अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। अब हम इसको तेल में से निकाल लेंगे।
ठंडा होने के बाद इसका कलर थोड़ा सा और डार्क हो जाता है।
तैयार है हमारी सूजी की खस्ता मीठी mathri. बस अब जल्दी से दूसरा बैच भी डाल लेते हैं। हमारा दूसरा बैच भी बनकर तैयार है। अब हम इसको भी निकाल लेंगे। ये mathri बहुत ही करारी बनती है, आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं। एक मैं आपको तोड़ करके दिखाती हूँ, ये कितनी कुरकुरी और खस्ता बनी है। तो इस Diwali सूजी की इस मीठी mathri को आप भी बनाएं और कमेंट करके बताएं आपको कैसी लगी। If you like my video, please subscribe my channel and like, share and comment. Bye bye.